Hello everyone, today we are in chapter 8, a serious talk. इस chapter की जो वीडियो है इसमें हम लोग पूरा chapter का explanation पार्ट देखेंगे। इसके आने वाली बात की जो वीडियो है उसमें हम लोग chapter का जो बाद का हिस्सा होता है एक्सरसाइज वाला पार्ट वो देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं SERIOUS TALK से। इससे पहले आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी जो प्रीवियस वीडियोस हैं वो भी अपलोड कर दी गई हैं। playlist के लिंक आपको लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है मिल जाएंगी। नहीं मिलती comment कर दीजिएगा, मैं आपको भेज दूंगा। कोई भी डाउट रहते हैं, अच्छा लगता है, ख़राब लगता है, जैसा भी लगता है, आप comment में ज़रूर बताइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं ये chapter A SERIOUS TALK। एक ऐसी बात, एक ऐसी सीरियस बात जो इस chapter में एक मकड़ी और एक मक्खी के बीच की गई है। ठीक है, सीरियस का मतलब होता है, अ, जिस बात पे हम बहुत ज़्यादा गौर करते हैं, ध्यान देने योग्य। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं यहाँ पे chapter में बोला है name the picture on this page. ठीक है, इसमें दो पिक्चर्स दिए हुए हैं, एक दे, दिया हुआ है मकड़ी का और एक दिया हुआ है आपका मक्खी का। This is called spider and this is called fly. Okay, so this chapter is basically a talk between a spider and a fly. ठीक है, एक मकड़ी और फ्लाई के बीच जो भी टॉक होता है, जो भी बात होती है, उसके बारे में ये chapter है। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। A spider sat quietly in the center of its web. Suddenly, देखो, अ स्पाइडर, स्पाइडर मतलब मकड़ी, सेट बैठी हुई थी, क्वाइटली, क्वाइटली मतलब चुपचाप, शांति से, इन द सेंटर बीचों बीच, सेंटर मतलब बीचों बीच, ऑफ इट्स वेब, वेब मतलब होता है जाल, वो अपने जाल के बीचों बीच बहुत शांति से बैठी हुई थी। सडनली अचानक से, ठीक है, स्पाइडर का देखो यहाँ पे ऐसा ये कॉमिक रूप में यहाँ पे दिया है ताकि आपको पढ़ने में ये जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग लगे। ठीक है, तो स्पाइडर बोलती है आ there is a swing in the web again, I guess someone is in. आ ऐ ऐसा बोलते हैं ना, ओ there is a swing in the web again. यहाँ पे फिर से स्विंग मतलब क्या हुआ है, जो वेब है, जो उसका जाल है वो फिर से हिलने लगा है, हिलने डुलने लगा है। वेब अगेन फिर से, अगेन फिर से। I guess मुझे लगता है, गेस का मतलब होता है अनुमान करना। समवन इज इन, ठीक है, तो वह अनुमान करता है, वह गेस करता है कि समवन इज इन, कोई ना कोई वेब में आके ज़रूर फंसा होगा।
O God, again the cobweb, I am caught. ऐसा कौन बोलती है? ये मक्खी बोलती है। ओ गॉड, हे भगवान, हे ईश्वर, अगेन फिर से, द कॉबवेब मकड़ी का जाल, अगेन फिर से एक मकड़ी का जाल, I am caught, caught catch का सेकेंड फॉर्म है, तो वो बोलती है आई एम कॉट, मतलब आई एम कॉट, यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म है ना, I plus M equal to M, caught मतलब मैं पकड़ी जा चुकी हूँ। ऐसा कौन बोलती है? मक्खी बोलती है। तो यहाँ पे स्पाइडर बोलता है गुड, अच्छा, welcome fly dear, I was waiting for you. जो स्पाइडर है वो बोलता है गुड, अच्छी बात है, वेलकम फ्लाई डियर, जो फ्लाई आपका स्वागत है, मक्खी आपका स्वागत है। I was waiting for you, waiting मतलब इंतज़ार करना, मैं तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहा था। While this happening happened, a lady was cleaning her room. She sucked the spider, the fly and the web all into the vacuum cleaner. While this happened, यह while मतलब जब, जबकि, यानी जब यह सब चीज़ें हो रही थी, हैपन, ये चीज़ें जब हुई, अ लेडी एक महिला, वॉज क्लीनिंग, वह क्या कर रही थी, क्लीन कर रही थी हर रूम, वो अपना रूम क्लीन कर रही थी, साफ कर रही थी। सी सक्ड, सक्ड का मतलब होता है खींचना, सक्ड हवा को जब खींचते हैं उसको बोला जाता है शकिंग, यानी खींचना, सक करना। सी सक्ड द स्पाइडर, वह स्पाइडर को खींच लेती है, द फ्लाई, उस फ्लाई को भी खींच लेती है, एंड ऑल द वेब मतलब जितना भी जाल होता है वहाँ पे जाला, वो भी खींच लेती है। ऑल इनटू, सभी चीज़ को, इनटू किसमें, इनटू द वैक्यूम क्लीनर। ये मशीन जो दिख रही है ना, this is called vacuum cleaner. It's create a vacuum and suck the all kind of the material which is here and there. Generally vacuum cleaner is use to clean the garbage or the dust which is spread, spreaded here and there in our room. Okay, fine. Vacuum cleaner एक मशीन होती है जो कचरे या जो आपकी जो गंदगी होती है, धूल डस्ट वगैरह होती है, उसको खींच लेती है, ठीक है, तो उसके लिए यूज़ किया जाता है। तो वो क्या करती है, जब वो सफाई करते रहती है तो उस वो स्पाइडर, उस फ्लाई और जितना भी जाल होता है उस घर में उसको खींच लेती है। यहाँ फिर मक्खी बोलती है, ई it's so dark, ग्र, what was noise, what happening. ई वो पीड़ा से बोलती है, ओह ऐसा, इट्स सो डार्क, यहाँ तो बहुत ज़्यादा अंधेरा है, ग्र, यानी उसकी जो भनभनाने की जो आवाज़ है ना वो यहाँ पे है, है ना। व्हाट्स दैट, यह क्या है, what's that, what plus is, what is that, है ना, व्हाट्स दैट। नॉइस, नॉइस मतलब आवाज़, यह क्या आवाज़ है। व्हाट्स हैपनिंग, क्या हो रहा है आखिर, ठीक है, आखिर क्या हो रहा है।
तो ये this is called vacuum cleaner. यहाँ पे वैक्यूम क्लीनर का नाम भी यहाँ पे लिखा हुआ है। My head is reeling, I am falling, what is going on, help help. ऐसा कौन बोलता है? स्पाइडर बोलता है। माई हेड, मेरा सिर, इज रीलिंग यानी चक्कर खाने लगा है, घूम रहा है गोल गोल, ठीक है। I am falling, मैं गिर रहा हूँ। व्हाट इज गोइंग ऑन, आखिर क्या चल रहा है। हेल्प हेल्प, बचाओ बचाओ। बाय दिस टाइम, इसी समय, the lady switch off the vacuum cleaner. वह जो लेडी होती है स्विच ऑफ यानी उस वैक्यूम क्लीनर का स्विच जो है बंद कर दिया, switched off the vacuum cleaner and everything become quiet. Quiet मतलब शांत हो जाता है। एवरीथिंग सभी कुछ, बिकम क्वाइट सभी कुछ बिल्कुल शांत हो जाता है। अब ये मक्खी बोलती है who is that, I can't see anything. Who is that, तुम कौन हो, ठीक है, वह कौन है, ठीक है, अंधेरे में तो दिखाई नहीं दे रहा है। तो मक्खी और स्पाइडर एक जगह अब जो है शक होके वैक्यूम क्लीनर के अंदर आ चुके हैं। तो मक्खी बोलती है हुज दैट, आखिर हो कौन तुम। I can't see anything, anyone, I can't see anyone, can't, can plus not, I can't see any anyone. चलो लिख के भी दिखा देते हैं हम। This is C A N plus not become can't. Okay fine. तो ये हो जाता है who is that, I can't see anyone, वह कौन है, मैं किसी को नहीं देख पा रही हूँ। ऐसा कौन बोलती है? वो मक्खी बोलती है। इट्स मी, यह तो मैं हूँ। It is me, a poor spider who's there. ठीक है, इट्स मी, यह मैं हूँ, अ पुअर स्पाइडर, एक बेचारा स्पाइडर। यहाँ पुअर का मतलब गरीब नहीं है, एक बेचारे स्पाइडर से है, बेचारा होगा यहाँ पे। ओके, स्पाइडर यानी मकड़ी। हुज देयर, और वहाँ सामने कौन है? हुज देयर, तो मक्खी पूछती है तुम कौन हो, और स्पाइडर पूछता है तुम कौन हो। मक्खी रिप्लाई देती है oh are you miss spider, I am the fly, you were going to eat a few minutes ago. Fine. Oh अच्छा, आर यू मिस स्पाइडर, यहाँ पे फीमेल स्पाइडर है ना, ओके, तो यहाँ पे मिस यूज़ किया गया उसके लिए, मिस्टर एंड मिस होता है ना वही। Okay, are you miss spider, क्या तुम मिस स्पाइडर ही हो, है ना।
I am the fly, मैं वही मक्खी हूँ। I am the fly you were going to eat a few minutes ago. You were going to मतलब तुम जिसे खाने जा रहे थे, ईट ठीक है, खाने जा रहे थे, अ फ्यू मिनट कुछ ही समय पहले, कुछ ही मिनट्स पहले। ओके, एको मतलब पहले। दैट्स द रूल, स्पाइडर बोलता है दैट्स द रूल, यही तो नियम है। स्पाइडर ईट फ्लाइज, स्पाइडर जो है फ्लाइज को खाते हैं। बर्ड्स ईट स्पाइडर, बर्ड जो है स्पाइडर को खाते हैं। एंड कैट ईट्स बर्ड, और कैट जो होते हैं बर्ड्स को खा लेते हैं। तो ये एक अम, अ, क्या बोलना चाहिए, हमारे वर्ल्ड का फिनोमिना है कि जो है स्पाइडर जो है फ्लाइज खाती हैं, स्पाइडर को बर्ड्स खा जाते हैं, बर्ड्स को कैट खा जाते हैं। तो इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर सभी कुछ जो होते हैं डिपेंडेंट होता है। जैसे एक हम लोग यहाँ पे लेके चलते हैं, सपोज़ यहाँ पे एक ये ठीक है, सपोज़ यहाँ पे ग्रास है, ठीक है, ग्रास क्या होता है, सनलाइट लेता है, सनलाइट लेता है और यहाँ पे घास जग जाता है। घास को कौन खाता है, टिड्डा खाता है, ठीक है, ग्रास हॉपर। ग्रास हॉपर जो होता है वह क्या करता है, घास को खाता है। इस ग्रास हॉपर को कौन खा लेता है, फ्रॉग खा लेता है। इस फ्रॉग को कौन खाता है, स्नेक खा लेता है, है ना। तो इस तरीके स्नेक को कौन खा देता है, आपका पीकॉक खा देता है, ठीक। तो इस तरीके से ये जो चीज़ें होती हैं कंटिन्यू हमारे अर्थ में चलती रहती है। This is called food chain. Food chain आप लोग जो है आपके क्या बोलना चाहिए, साइंस वाली जो बुक होगी उसमें पढ़ेंगे। अभी तक पढ़ा नहीं होगा तो नेक्स्ट में ज़रूर पढ़ेंगे, ठीक है, फूड चेन के बारे में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। It's so nice to hear you, मुझे बहुत खुशी हुई तुम्हें सुन के, ठीक है, नाइस टू हियर यू सुन के। Are we going to die, क्या हम मर चुके हैं या मरने वाले हैं। Are we going to die, क्या हम मरने जा रहे हैं, ठीक है, डाई मतलब मरना। मक्खी बोलती oh no it's can't be so, oh no अरे नहीं, इट्स कांट बी सो, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। I think we have been eaten up by something bigger than both of us. I think मुझे लगता है, मुझे ऐसा लगता है, वी हैव बीन हमें जो है ईटन यानी कुछ चीज़ ऐसी जो चीज़ है उसको हमको खा ली है, ईटन अप बाय समथिंग, किस कोई ऐसी चीज़ होगी, समथिंग कुछ ऐसी चीज़ होगी जो हम लोग से क्या होगी, bigger than both of us, कोई ऐसी बड़ी सी चीज़ जो है हमको खा ली है, मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है। I really feel sorry for all the flies.
I have eaten. If I get out of there I would be a different person. देखो अब ये जो मकड़ी है वो अफसोस कर रही है। आई रियली फील सॉरी, मुझे बहुत रियली मतलब, ठीक है, बहुत यहाँ पर रियली का मतलब होता है आपका दिल से, यहाँ पे दिल से बोल सकते हैं। आई रियली फील सॉरी, ठीक है, मुझे बहुत ज़्यादा सच में, सच में यहाँ पर रियली का मतलब होगा सच में बहुत ज़्यादा गिल्टी है, बहुत ज़्यादा क्षमा याचक हूँ। फॉर ऑल द फ्लाइज, उन सभी फ्लाइज के लिए, मैं उन सभी फ्लाइज से क्षमा प्रार्थी हूँ। विच हैव ईटन, ठीक है, जिसको मैंने खा लिया है, आई प्लस वी ई, ठीक है, आई हैव ईटन, तो आई प्लस हैव है यहाँ पे, ओके, आई हैव ईटन, जिनको मैंने खा लिया है। इफ यदि आई गेट आउट, अगर मैं यहाँ से बाहर निकलता हूँ, ऑफ हियर, ठीक है, यहाँ से बाहर निकलता हूँ, I would be a different person, I would be, मैं ज़रूर ऐसा चाहता हूँ अगर मैं बाहर निकला तो मैं एक अलग इंसान बनूंगा, ठीक है। यहाँ पे मकड़ी अपने आप को एक इंसानी रूप में यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग, है ना, तो डिफरेंट पर्सन, मैं बहुत अलग इंसान बन के दिखाऊंगा, ये बहुत अच्छा पर्सन, पर्सनालिटी का जो है जीव बन के दिखाऊंगा, ऐसा ये कौन बोल रहा है, ये जो स्पाइडर है वो बोल रहा है। यहाँ फिर मक्खी बोलती है I wish there was a world where spider, ठीक है, आई विश, मैं विश करती हूँ, ठीक है, मुझे, मैं विश करती हूँ there was a world where spider and flies would be friend and insects would be free from fear. मैं विश करती हूँ, मैं यही आ, क्या बोल सकते हैं, प्रार्थना करती हूँ, देयर वॉज अ वर्ल्ड, यहाँ पे एक ऐसा दुनिया हो, वर्ल्ड मतलब दुनिया, वेयर जहाँ पे स्पाइडर एंड फ्लाइज, स्पाइडर और फ्लाइज जो हैं वुड बी फ्रेंड, वो सभी एक दूसरे के दोस्त हों, एंड इंसेक्ट्स यानी कीड़े, would be free from fear, जितने भी कीड़े होंगे वुड बी फ्री, वो सभी क्या होंगे, मुक्त होंगे किससे, फ्रॉम फियर यानी डर से। तो मैं ऐसा करती हूँ कि एक यहाँ पे भी एक ऐसा वर्ड हो जहाँ पे स्पाइडर और फ्लाइज दोस्त हों और इंसेक्ट्स जितने भी कीड़े मकोड़े हैं वो डर से रहित हों, किसी को डर ना हो। मक्खी बोलती है I would like to drink honey like butterflies, if wouldn't be a bad idea to learn to eat berries. ठीक है, स्पाइडर बोलती है it would be like to drink I would be like to drink मुझे आ, मैं जो है पसंद करूँगा ड्रिंक हनी यानी शहद पीना पसंद करूँगा लाइक बटरफ्लाइज दूसरे बटरफ्लाइज की तरह मैं भी अब शहद पीना पसंद करूँगा। It's wouldn't be a bad idea would not है ना? It's wouldn't be a bad idea यह एक बुरा विचार नहीं हो सकता टू लर्न ईट बेरीज यानी दूसरे दूसरे बेरीज यानी मीठे मीठे रसीले फल खाना एक बुरा आइडिया नहीं होगा अगर मैं यहाँ से बाहर निकलता हूँ तो। ये सब ऐसे, ये दोनों अंदर पे फंसे हुए हैं तो सोच रहे हैं, इनके अंदर की जो अच्छी भावनाएँ हैं अभी प्रकट हो रही हैं। नहीं तो क्या था, ये मकड़ी इस फ्लाई को अपने जाल में जैसे ही पकड़ लेती है तो बहुत खुश हो जाती है, अरे मेरे लिए तो आज जो है लंच आ गया, डिनर आ गया एक्सेट्रा यानी खाने की चीज़ मुझे मिल गई। मक्खी बोलती है ओ I was also thinking the same अच्छा ओ I was also thinking same मैं भी ऐसा ही सोचती हूँ। If I live I if I live longer यदि मैं और ज़्यादा जीती हूँ लॉन्गर और ज़्यादा जीती हूँ, ठीक है? I would change myself too मैं भी अपने आप को चेंज करूँगी। माई सेल्फ मतलब खुद को चेंज करूँगी। टू मतलब भी। I won't ठीक है, ये यहाँ पे वोंट है, ये वुड ये आपका वोंट हो जाएगा won't go to rubbish heap मैं जो है किसी भी रबिश हिप में नहीं जाऊँगी। Go to a rubbish heap यहाँ पे I won't go to rubbish heap rubbish का मतलब होता है गंदी, बहुत ज़्यादा बेकार हिप्स का मतलब होता है ढेर। यानी गंदी चीज़ों का जो ढेर होता है ना, कूड़ा करकट ऐसा बोल सकते हैं, वहाँ पे नहीं जाना चाहूँगी। वॉन्ट का ये वॉन्ट नॉट हो गया, वॉन्ट हो गया, है ना? तो and sit on rotten thing rotten मतलब सड़ी गली चीज़ों के ऊपर थिंग्स मतलब चीज़ें, और सड़ी गली चीज़ों के ऊपर नहीं बैठना चाहूँगी। I wouldn't talk on anyone's plate with dirty shoes on I wouldn't walk ठीक है, मैं कहीं भी नहीं चलूँगी फिरूँगी, कहाँ पे किसी की भी प्लेट्स पे, हम लोग जो खाने की प्लेट्स रखते हैं ना, उसमें फ्लाई आके चलता है ना with dirty shoes on it मतलब मैं अपने गंदे जूतों के साथ उसमें नहीं चलूँगी। हालाँकि वो जूते नहीं पहनती बट यहाँ पे एक उसको फील लाया गया है कि वो भी जूतों के साथ आती है, हमारे प्लेट में आके चलते हुए चले जाती हैं, ठीक है। दैट्स इंटरेस्टिंग यह काफ़ी इंटरेस्टिंग है। दैट्स इंटरेस्टिंग यानी इंटरेस्टिंग का मतलब होता है बोल सकते हैं इंटरेस्ट हिंदी याद नहीं आ रहा मुझे। I don't think we have ever had a change to chance to talk to each other and know each other feelings like this before. हाँ, इंटरेस्टिंग का मतलब रोचक, ठीक है, दैट इंटरेस्टिंग, यह काफ़ी रोचक है। आई डोंट थिंक, मैं नहीं सोचता, वी हैव एवर, हम जो है कभी भी, had a chance to talk, हमें कभी भी चांस मिलता एक दूसरे से बात करने का, टू ईच अदर, है ना, एक दूसरे से, ईच अदर से बात करने का मौका मिलता, एंड और नो ईच अदर फीलिंग्स, और एक दूसरे की फीलिंग्स यानी भावनाएँ जानने का जो है मौका कभी नहीं मिलता, लाइक दिस बिफोर, अभी जैसा हमको मिला है। ठीक है, दोनों फंसे हुए हैं तो एक दूसरे को बात करें क्योंकि उनका साथी वहाँ पे कोई भी नहीं है, मुसीबत के समय वहीं पे वो दो फंसे हुए हैं। But but it's too late और else we could have change the world. मक्खी बोलते हैं हम्म, बट परंतु, बट परंतु, it's too late, it is too late, यह काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुका है, हम दोनों है काफ़ी ज़्यादा लेट हो गए हैं। आर या else we would have change the world, या तो हम अपने वर्ल्ड को चेंज कर लें, अपनी दुनिया को चेंज कर लें। देखते हैं व्हाट विल हैपन नेक्स्ट, आगे क्या होता है चलिए देखते हैं। इन द मीन टाइम, उसी बीच, मीन टाइम मतलब उसी बीच, बीचों बीच है ना, मीन टाइम मतलब बीचों बीच, उसी के बीच में, जस्ट अ मोमेंट, ये कहाँ चला, हाँ, in the meantime someone look to the bag of the vacuum, someone took the bag of the vacuum cleaner and emptied it on the on to the garbage heap. उसी बीच समवन, कोई आता है, कोई टुक द बैग, टेक का सेकेंड फॉर्म है टुक, बैग को लेता है, ठीक है, ऑफ द वैक्यूम क्लीनर। यहाँ पे देखो वैक्यूम क्लीनर का एक बैग है, जब वैक्यूम क्लीनर कचरे को खींचता है ना हवा के साथ में, तो कचरा क्या हो जाता है, इस बैग में जाके इकट्ठा हो जाता है और हवा पास हो जाती है, ठीक है। तो वैक्यूम क्लीनर का वो बैग लेती है कोई, है ना, और एम्प्टीड इन, एम्प्टीड यानी क्या करती है, खाली कर देती है, इट किसको, बैग को, on the garbage heap, garbage का मतलब हो कूड़ा करकट का, हीप यानी, अ, जहाँ पे वो कूड़ा करकट जो है इकट्ठा हुआ रहता है ना, उसको गार्बेज हीप में जाके क्या कर देती है, खाली कर देती है। द स्पाइडर गॉट फ्राइटन, जो स्पाइडर होता है गॉट फ्राइटन, वो बहुत ज़्यादा डर जाता है, फ्राइटन मतलब होता है डर जाना, बट परंतु इन अ शॉर्ट वाइल, और थोड़ी ही देर में, शॉर्ट वाइल कुछ ही समय में ही रिकवर्ड, और वह कुछ ही समय में डर जाता है अचानक से और फिर कुछ ही समय में वो रिकवर्ड हो जाता है। यानी क्या हो जाता है, जब वो कचरे के साथ वो गिरता है ना, कचरे के गार्बेज के जो इकट्ठा जहाँ पे रहता है ना, कूड़े करकट में जाके गिरता है तो डर जाता है और थोड़ी देर में वो धीरे से रिकवर हो जाता है, यानी अपने आप को अच्छा महसूस करने लगता है। इट स्ट्रेच्ड इट्स लेग, वह अपना जो लेग्स होता है यानी पैर जो, पैर जो होता है उसको स्ट्रेच्ड करता है यानी खींचता है, है ना। जैसे आप सो के उठते हैं तो खींचते हैं ना अपने बॉडी के हाथ पैर को, ऐसा टाइप का। Begin making a new web, ठीक है, और अपने पैरों को खींचता है और बिगिन, ठीक है, बिगिन का जो है सेकेंड फॉर्म है begin making a new web, और फिर से वह अपने काम में लग जाता है, यानी क्या करने लगता है, begin making a new web, यानी फिर से जाल बुनना स्टार्ट कर देता है। जाल बुन के एक्चुअल में क्या करना है, फिर से उसको खाना फंसाना है, यानी मक्खियों को फंसाना है। Fly dear are you here, वह बोलता है फ्लाई डियर, प्रिय मक्खी, आर यू हियर, क्या तुम यहाँ हो। मक्खी बोलती है यस, हाँ। Miss spider are you there, हाँ मैं यहाँ पे हूँ मिस स्पाइडर, क्या तुम यहाँ पे हो। तो स्पाइडर बोलता है लुक, देखो, I have made a beautiful and peaceful new web, देखो देखो, आई हैव मेड, मैंने बनाया है, अ ब्यूटीफुल बहुत सुंदर, एंड पीसफुल यानी शांति से भरा हुआ न्यू वेब, एक फिर से वो जाल बनाता है, उसको दिखाता है किसको, मक्खी को। Do come and see it, और वो उसको ललचाता है, आओ आओ और इसको देखो ताकि तुम फिर से फंस सको, है ना। हम्म, वो मक्खी जो है भिन भिनाते हुए बोलती है this is where you have to be Miss Spider, this is where you have to be Miss Spider, यह वह जगह है मिस स्पाइडर जहाँ तुम रहती हो, मतलब वेब को बोलता है वो, जाल को बोलता है। It's looks just like a old one, यह तो बिल्कुल वैसा ही दिखाई दे रहा है जैसा पुराना दिखाई देता है, इसमें कुछ नया नहीं है। आई एम गोइंग, वह चालाकी के साथ उससे बचते हुए वो बोलता है इसमें कुछ नया नहीं है, मुझे नहीं देखना। आई एम गोइंग, मैं जा रही हूँ। आई कांट वेट, मैं वेट नहीं कर सकती, मैं इंतज़ार नहीं कर सकती। वी वर फ्रेंड्स, हम जो हैं दोस्त थे।
But after all I am a fly, but मैं आफ्टर ऑल कुछ भी हो, आफ्टर ऑल यानी कुछ भी हो, आई एम अ फ्लाई, मैं एक मक्खी हूँ, and you are a spider, और तुम एक मकड़ी हो, यानी हमारे में दोस्ती नहीं हो सकती। तुमने जो जाल बनाया है मैं अगर उसको देखने जाऊंगी तो मैं उसमें फंस जाऊंगी और मैं तुम्हारा खाना बन जाऊंगी। तो उसी ब-, बड़े चालाकी से स्पाइडर को मना कर देती, यानी स्पाइडर अपने काम में लग गया और मक्खी जो है अपने काम में। तो हम दोस्त हुआ करते थे लेकिन अब नहीं, ऐसा बोलती है। And the fly was ready to take off, और जो फ्लाई होती है वो टेक ऑफ के लिए यानी उड़ने के लिए रेडी हो जाती है, तैयार हो जाती है। मक्खी मकड़ी बोलती है but where are you going, पर तुम कहाँ जा रही हो, वो पूछता है मकड़ी। To a new rubbish heap, मक्खी बोलती to a new rubbish heap, मैं एक नए कूड़े कचरे के ढेर में जा रही हूँ। And then walk on someone's lunch, और उसके बाद देन उसके बाद वॉक ऑन किसी भी के लंच पे क्या, समवन लंच उस पे जाके क्या करूँगी, चलूँगी फिरूँगी विथ माई डर्टी शूज़, ठीक है, मैं अपने गंदे जूतों के साथ किसी के भी लंच के प्लेट में और उसके बाद घूमूंगी फिरूंगी। तो दोनों ने अपना जो है पुराना काम स्टार्ट कर दिया। मकड़ी बोलती है but fly dear we are friend now, do forget the past. मकड़ी उसको अभी भी फंसाने की कोशिश कर रही है, बट फ्लाई डियर मेरे प्रिय मक्खी, वी आर फ्रेंड नाउ, हम जो है अभी भी दोस्त हैं, हम जो है दोस्त बन चुके हैं। डोंट फॉरगेट द पास्ट, हम पु-, तुम पुराने चीज़ों को ना भूलो, ठीक है। Do sorry do forget the past, पुरानी चीज़ों को भूल जाओ। उसको फंसाने की कोशिश कर रहा है वो मकड़ी। पुरानी चीज़ों को भूल जाओ मतलब तुम फंस जाओगी तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा, ऐसी चीज़ों को भूल जाओ। मकड़ी बोलती है आ me but I won't be again, ठीक है। चलो मकड़ी, अ, जो फ्लाई होती है, जो मक्खी होती है, बोलती है अच्छा मैं, but I won't be again, लेकिन मैं फिर से नहीं बनना चाहती, ठीक है। हम कभी दोस्त हुआ करते थे लेकिन मैं अब तुम्हारी दोस्त नहीं बनना चाहती, और ऐसा कह के वो उड़ जाती है। The fly rubbed its leg clean and flew off. जो फ्लाई होती है अपने रब्ड मतलब रगड़ती है, इट्स लेग अपने पैरों को ल-, रगड़ती है, एंड क्लीन इट उसको क्लीन करती है, एंड फ्लू ऑफ और वहाँ से उड़ जाती है। एंड द स्पाइडर सेट, और जो स्पाइडर होता है बैठ जाता है, एंड अर्जली यानी बहुत ज़्यादा, अ, क्या कहना चाहिए दिल से, अर्जली यानी, अ, मिन्नतों के साथ, बहुत ज़्यादा आ, क्या बोलना चाहिए, उम्मीदों के साथ वेटेड फॉर एन इंसेक्ट, और क्या करता है, वेट करता है इंसेक्ट्स का, यानी दूसरे कीड़े मकोड़ों का वेट करता है। To get trapped into the web, उस वेब में क्या हो जाए, आके ट्रैप्ड हो जाए, ट्रैप्ड यानी आके फंस जाए, ट्रैप का मतलब होता है फंसना। तो इस तरीके से मक्खी जो है अपने पैरों को रगड़ते हुए उड़ गई और जो स्पाइडर है अपने वेब पे बैठ के इंसेक्ट्स का वेट करने लगा ताकि वो उनको खा सके। तो इसको जो है राइटर्स ग्रुप ने आपस में मिलके बनाया हुआ है, इस छोटी सी स्टोरी को बोल सकते हैं या दोनों के बीच का ये कन्वर्सेशन है उसको, ठीक है। तो इस तरीके से इस chapter में हमको मिलता है कि कोई भी जीव जंतु जो हैं एक दूसरे के दोस्त नहीं हो सकते जो एक दूसरे को खाते हैं। अगर ऐसा हुआ तो जो हमारी जो फूड चेन है वो पूरी तरीके से नष्ट हो जाएगी, हो सकता है पूरी दुनिया ही ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो जो घोड़ा घास से दोस्ती करेगा तो खाएगा क्या, ऐसा ही कुछ है। तो ये स्टोरी यहाँ पे ख़त्म होती है। अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। comment में ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा। नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं जिसमें हम देखेंगे कि इसका जितना एक्सरसाइज है वो कैसा कैसा रहेगा। तो तब तक के लिए बाय बाय।